नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। पीएम मोदी इटली से जी सेवन समिट को संबोधित करके लौट रहे हैं और इधर उनके मंत्री सुपर एक्टिव मोड में हैं, क्योंकि पीएम मोदी ने सबको टास्क दे दिया है, चाहे गृह मंत्रालय हो या कानून मंत्रालय हो या कृषि मंत्रालय हो, हर मंत्रियों ने जो कार्यभार संभाला तुरंत ही अचानक से वो कार्यभार संभालते हुए एक्शन मोड में आ चुके हैं। और बात यहां जुडिशियल रिफॉर्म की हो रही है, क्योंकि जिस तरीके से कानून राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार जो मिला है Arjun Ram Meghwal को, उन्होंने एक्टिविटी दिखाई है और जुडिशियल रिफॉर्म की तरह एक कदम बढ़ाया है, उससे सुप्रीम कोर्ट में हड़कंप मचा हुआ है, क्योंकि पीएम मोदी उधर से आएंगे और फिर उसका काम शुरू हो जाएगा। एक National litigation policy थी जिसके लिए Arjun Ram Meghwal ने अप्रूवल दे दिया है और आगे इसे Cabinet के पास भेजा जाएगा, जहां से उसको अप्रूव कर दिया जाएगा और इससे कुछ जो फायदे होने वाले हैं वो शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये पेंडिंग पॉलिसी 2010 से पड़ी हुई है। 2010 में यूपीए की सरकार और वीरप्पा मोइली उस समय कानून मंत्री हुआ करते थे। वीरप्पा मोइली ने एक बिल लाया था National litigation policy को लेकर, ताकि सरकार के खिलाफ या सरकार के जो कोर्ट में केस पेंडिंग पड़े हैं उसका तेजी से निपटारा हो और जो कॉस्ट है प्रोसीडिंग का उसको कम किया जा सके। सरकार के कितने मामले हैं उनको कैसे निपटाया जा सकता है, ये सरकार ने पहले तय कर लिया था। और उसके बाद इससे जो दूसरा फायदा होने वाला है वो है सरकार के खिलाफ जो मुकदमे जाएंगे उसमें कमी आना, क्योंकि इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि प्रोसीडिंग कॉस्ट को कम करने के लिए कुछ और नियम कानून बनाने पड़ेंगे, जिसमें से एक तो वही है कि अगर कोई पहले से इंट्रीम ऑर्डर पास किया गया है तो उस इंट्रीम ऑर्डर पास करने के बाद उसके खिलाफ कोई याचिका दायर नहीं की जाएगी। और साथ ही यह भी इसमें कहा गया है कि अगर किसी व्यक्तिगत मामला हो सर्विस मैटर को लेकर, जो कि किसी भी डिपार्टमेंट के सर्विस मैटर को लेकर किसी एक व्यक्ति के मामले को कोर्ट तक पहुंचा दिया जाता है, इनसे वकील की सेटिंग होती है और वकील कहते हैं सरकार के खिलाफ ये मुकदमा हम जिता देंगे, और उसके लिए एक पैसा तय होता है, यानी कि वकील और क्लाइंट के बीच एक ठेका होता है, कॉन्ट्रैक्ट लिया जाता है कि 5 लाख दो, 10 लाख दो, 4 लाख दो, हम सरकार के खिलाफ तुम्हारा एक व्यक्तिगत मामला लड़ेंगे और जब जीत जाओगे तो उसमें से आपका पैसा मिल जाएगा। ये वकील और क्लाइंट के बीच जो चल रहा है और कोर्ट का समय जो बर्बाद होता है, उसको लेकर भी इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि अगर व्यक्तिगत मामला है तो फिर आप कोर्ट में नहीं जा सकते जब तक कि इससे यह इंडिकेट नहीं होता है कि उस मामले में दूसरे लोग भी प्रभावित होंगे। यानी कोई सरकारी कर्मचारी अपने व्यक्तिगत मामले को लेकर फटाफट सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकता, हाई कोर्ट नहीं जा सकता, उसको पहले ट्रिब्यूनल में अपने मामले को ले जाना पड़ेगा। और इससे सरकार के खिलाफ जो मुकदमे चल रहे हैं उसमें कमी आएगी और कॉस्ट जो है प्रोसीडिंग का वो भी कमेगा, सरकार का खर्च भी कमेगा और अलग-अलग मंत्रालयों के ऊपर जो बोझ बढ़ा हुआ है, सरकारी के ऊपर जो कितने केसेस चलते हैं उन केसेस को निपटाने के लिए अलग से डिपार्टमेंट बनाया जाता है और वो फाइलों में उलझे रहते हैं, सरकार का कामकाज प्रभावित होता है। इसको लेकर National litigation policy को अप्रूवल मिल गई है, क्योंकि इस पर 2015 से ही मोदी सरकार ने काम करना शुरू कर दिया था और अब अप्रूवल के बाद Cabinet से इसका फैसला होना है, Cabinet से अप्रूव होते ही इसे लागू कर दिया जाएगा। लेकिन Arjun Ram Meghwal ने एक और बात कही इस संदर्भ में, जब उन्होंने कार्यभार संभाला और जुडिशियल रिफॉर्म की बात आई तो लगभग यह माना जा रहा है कि उन्हें जो ड्राफ्ट की बात की है कि जुडिशियल रिफॉर्म की जरूरत है और स्पीडी जस्टिस लोगों को देना है, तो उसको लेकर सरकार ने एक नया तरीका डेवलप किया है। और Arjun Ram Meghwal ने साफ तौर पर कहा कि सारे लोगों को तेजी से न्याय मिलेगा, पेंडिंग केसेस की संख्या कम की जाएगी। जो लगभग 5 करोड़ से ज्यादा पेंडिंग केसेस पड़े हैं भारत के न्यायपालिकाओं में, उसकी संख्या कम करने के लिए सारे उपाय किए जाएंगे। लेकिन जो ड्राफ्ट की बात कर रहे हैं वो ड्राफ्ट है स्पीडी न्याय से संबंधित। स्पीडी जस्टिस की बात जो उन्होंने कही है उसमें 3 मुद्दे महत्वपूर्ण तरीके से आए हैं कि स्पीडी न्याय कैसे मिलेगा, कैसे तेजी से किसी व्यक्ति को न्याय मिलेगा जो उसे सालों तक इंतजार नहीं करना पड़ेगा, और फिर कैसे सरकार को न्याय मिलेगा, यहां की जनता को न्याय मिलेगा, क्योंकि सारे करप्शन के केसेस जो हैं वो कोर्ट कचहरी के चक्कर में 10-10 साल, 15-15 साल से, यहां तक कि कुछ मामले जो हैं वो 30 सालों से पेंडिंग पड़े हुए हैं और इसलिए इसे निपटारा होगी तभी किसी तरीके से हम ये मान सकते हैं कि स्पीडी जस्टिस लागू हो गया हिंदुस्तान के अंदर, लोगों को न्याय पाने के लिए सालों साल इंतजार नहीं करना पड़ेगा। और यहीं से उस ड्राफ्ट के दूसरे आधार तय होते हैं, क्योंकि स्पीडी जस्टिस के लिए तीन मामलों का जिक्र किया गया है। उसमें सबसे पहला मामला है कि यह तभी हो सकता है जबकि न्यायपालिका के अंदर कुछ बेसिक सुधार हो। और बेसिक सुधार में पहला है कि न्यायपालिका के ऊपर से, खासकर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के ऊपर से जो इतने सारे एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ हैं उसे खत्म किया जाए। इनको एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ अपने ऊपर नहीं लेना चाहिए, बल्कि प्रशासनिक के बदले न्यायिक संबंधी मामले इन्हें ज्यादा देखना चाहिए, तभी जजों का समय बचेगा और मामले आगे बढ़ेंगे और फिर इन मामलों जो पेंडिंग पड़े हुए हैं उसका निपटारा होगा। जहां तक पेंडिंग मामलों की बात है तो अगर देखेंगे तो न्यायपालिका के ऊपर ही सवाल उठता है। जो न्यायपालिका सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, इन जगहों से सुओमोटो लिया जाता है, स्वतः संज्ञान। लेकिन आज तक अपने कोर्ट के लिए इन लोगों ने स्वतः संज्ञान नहीं लिया कि अभी पूरे हिंदुस्तान के जुडिशियल सिस्टम को देखें तो पांच करोड़ से ज्यादा मामले पेंडिंग पड़े हुए हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही अस्सी हजार से ज्यादा मामले पेंडिंग हैं, जिसमें से कुछ मामले तो तीस-तीस साल से चल रहे हैं, करप्शन के केसेस हैं जिसका निपटारा अभी तक नहीं हुआ है। तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिल रही है। दूसरे तरफ अगर हाई कोर्ट की बात करें तो जितने हाई कोर्ट हैं सबको मिलाकर यहां पर इकसठ लाख मामले, इकसठ लाख मामले पेंडिंग पड़े हुए हैं और अभी तक इसका निपटारा नहीं हुआ है। ये थोड़ा बहुत छोटा मोटा आंकड़ा नहीं है। इकसठ लाख केस अगर हाई कोर्ट के अंदर पेंडिंग पड़े हुए हैं तो ये देश के जुडिशियरी के ऊपर बड़ा सवाल खड़ा करता है। तीसरे स्तर पर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट और उससे नीचे मजिस्ट्रेट कोर्ट को देखें तो वहां पर चार करोड़ छियालीस लाख मामले पेंडिंग पड़े हुए हैं और इसके निपटारा के लिए पहला आधार जो बताया गया कि इनके ऊपर से एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ हटाया जाए। एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ में सबसे बड़ा बोझ जो है ये कॉलेजियम सिस्टम है। कॉलेजियम सिस्टम जो सुप्रीम कोर्ट में पांच वरिष्ठ जज बैठकर कॉलेजियम बनाते हैं, वही हाई कोर्ट में भी बनता है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति इसी कॉलेजियम सिस्टम से होती है, जिसमें होता यह है कि हाई कोर्ट के जज का प्रमोशन होना है, हाई कोर्ट के जज की नियुक्ति होनी है और चूंकि ये रिटायरमेंट ज्यादातर दो से तीन साल के अंदर लगातार होते रहता है, तो इस संदर्भ में हमेशा ये सुप्रीम कोर्ट के पांच जज बिजी रहते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में और इस कॉलेजियम सिस्टम के कारण ही इनके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव बोझ बढ़ चुका है। इसीलिए इस मामले में एक सुधार की जरूरत हो रही है और कॉलेजियम सिस्टम को खत्म करके एनजीएसए लाने की व्यवस्था की गई है, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, जिसके बिल आया था, कानून भी बन गया, सुप्रीम कोर्ट ने उस कानून को खारिज कर दिया, लेकिन आगे भी इसके ऊपर चर्चा चल रही है, एनजेएसी को लाना पड़ेगा और इसके लिए मोदी सरकार ने संकल्प ले लिया है। इस बार तो एनजेएसी लाया जाएगा और उसमें कुछ दूसरी पार्टियां भी सहयोग देने के लिए तैयार है। इसमें ऐसा मामला नहीं है कि जिससे केवल सत्ता पक्ष और विपक्ष की बात हो। विपक्ष में बैठे हुए कुछ नेता हालांकि इसका विरोध करेंगे, इसे डेमोक्रेसी की हत्या बताएंगे, लेकिन फिर भी उस पार्टी के ही कई नेता जुडिशियल रिफॉर्म के सपोर्ट में हैं। इसलिए कॉलेजियम व्यवस्था के ऊपर भी कैंची चलने वाली है। दूसरा मामला यह आता है कि कोर्ट के अंदर जो पेंडिंग केस पड़े हैं उसमें एक बड़ी भूमिका होती है बेल के खेल की। जमानत मिल गई और उसके बाद जिसको जमानत मिलती है वो मुकदमे को खींचता रहता है। अगर हर जगह पर देखा जाए, राहुल गांधी के खिलाफ 24 से ज्यादा मुकदमे चल रहे हैं। अभी रांची की एक अदालत ने 11 जून को राहुल गांधी को पेश होने के लिए बोला। वहां पर अमित शाह के हत्यारा कहने के मामले पर वहां केस चल रहा है और उस जगह पर कोर्ट में जज ने बार-बार कहा है कि जब केस करने वाला, मुकदमा करने वाले ने सारे बयान दे दिए हैं, उनकी गवाही गुजर गई है, तो राहुल गांधी को उपस्थित होकर अपना स्टेटमेंट दायर करना पड़ेगा। इस मुकदमे का निपटारा जरूरी है। लेकिन फिर भी राहुल गांधी टाइम ले रहे हैं। उन, उनको पता है कि इस मामले में भी हमें उसी तरीके सजा होगी जैसे कि मोदी सर ने मामले में 2 साल की हुई थी। ऐसे एक नहीं कई उदाहरण हैं, जैसे केजरीवाल का मामला है, इसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही ईडी के वकील ने कहा कि साढ़े तीन सौ ऐसे पिटीशन हैं जिसका इस केस से सीधा लेना देना नहीं है, लेकिन कभी सीसीटीवी फुटेज मांगा जाता है, कभी कुछ डॉक्यूमेंट्स की मांग की जाती है और इसमें ईडी को उलझाए रखा जाता है ताकि ईडी ट्रायल तक पहुंचे ही नहीं, उससे पहले ये लोग उनको उलझाकर जमानत लेकर बाहर आने के फिराक में रहते हैं और इसलिए ये मामले का निपटारा करने में समय लग रहा है। ऐसी तरह से बेल के खेल पर लगाम लगाना पड़ेगा और एक निर्धारित समय होगा जिसमें आप जमानत देते हो तो उस मामले का निपटारा एक साल हो जाए, दो साल हो जाए, उससे ज्यादा समय नहीं दिया जाएगा। आप उस मामले को देख कर रखो जिसमें कोई जमानत पर बाहर है और उस मामले की सुनवाई नहीं हो रही है। जिसमें जेल के अंदर होता है उसमें तो ये लगता है कि तेजी से सुनवाई हो, या तो सजा मिल जाए या आरोप मुक्त हो जाए, लेकिन जमानत पर बाहर निकलने पर उनको सिर्फ समय लेना होता है, समय बढ़ाना होता है। इसलिए इस बेल के खेल को रोकने के लिए इस पर कैंची चलाने की भी व्यवस्था इसमें की गई है। और दूसरी बात, इन सबसे ऊपर जो छुट्टियों का मसला है, क्योंकि ये पेंडिंग केसेस छोटे मोटे आंकड़े नहीं दिखाते हैं। अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर चौंतीस जज हैं और अभी भी अस्सी के हजार केसेस है जो पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो ये सुप्रीम कोर्ट के लिए सोचने वाली बात है कि या तो स्ट्रेंथ बढ़ाओ या फिर दूसरे लेवल पर इस बात के लिए तैयारी करो कि कैसे अपनी छुट्टियों को काटकर कम करके सुप्रीम कोर्ट में मामले जल्दी से तेजी से निपटाया जा सके। इसको ऐसे ना देखा जाए कि अगर इनकी मर्जी होगी तो 9 बजे रात में भी सुप्रीम कोर्ट खुल जाएगा, जैसे तिस्ता सीतलवाड़ को बेल देने के मामले पर हुई थी। और अगर मुकदमे की सुनवाई करनी है तो उसके लिए डेट पर डेट, तारीख पर तारीख देते रहो। और जैसे पूरे एक महीना से ज्यादा गर्मी की छुट्टियां होती है जिसमें वैकेशन बेंच बैठता है, अभी गर्मी की छुट्टियों की जरूरत जज साहब को तो नहीं है। ये जो गर्मी की छुट्टियों का प्रचलन चला था ये तो ब्रिटिश कालीन परंपराएं हैं। अभी तो एसी कार, एसी बंगला, एसी कोर्ट, ऐसे में आपको गर्मी से प्रभावित करने वाले कोई ऐसे कारक नहीं दिखाई पड़ते जिसके लिए आपको छुट्टियां दी जाए। इसी तरीके से होली, दिवाली, दशहरा, ईद, इन सारे मामलों में जब ये अनिवार्य सेवा है, जब गाड़ियां बंद नहीं होती है, जब रेलवे बंद नहीं होता है, जब अस्पताल बंद नहीं होते हैं, तो कोर्ट को इतनी छुट्टियां क्यों होनी चाहिए, इस पर भी सवाल उठ रहा है। इसलिए छुट्टियों पर कैंची चलने वाली है। और इन सब के बाद जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट में रोस्टर बनता है, हाई कोर्ट में रोस्टर बनता है, उसमें भी एडमिनिस्ट्रेटिव काम होते हैं, उस परंपरा पर भी कैंची चलेगी। मतलब ओवरऑल जुडिशियल रिफॉर्म का ड्राफ्ट लगभग तैयार है, ये लाया जाएगा एक एक करके। जिस तरीके से अभी National litigation policy आई है, उसी तरीके से एनजेसी आएगा। एनजेएसी के बाद फिर छुट्टियों और जमानत की बात की जाएगी और ओवरऑल जुडिशियल रिफॉर्म का पूरा ड्राफ्ट मोदी सरकार ने तैयार किया है, जिससे सुप्रीम कोर्ट के अंदर हड़कंप मचा हुआ है कि कभी भी एक एक करके ये आएगा। और ये लोग इसीलिए आजकल इस बात की तैयारी कर रहे हैं कि सरकार के खिलाफ जो ये मामले आ रहे हैं उसमें ऐसा फैसले दो जिससे कि सरकार बैकफुट पर आ जाए। पहले से ही सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।